हेलो स्टूडेंट, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है High School Classes पर। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे chapter 7 से लेकर chapter 14 तक के सारे objective questions। ठीक है, यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो डेफिनेटली आपके 15 से 20 नंबर आसानी से गेन हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, यक्स अक्ष से बिंदु पी की दूरी बताइए। बेटा यदि यक्स अक्ष से किसी बिंदु की दूरी बोला है मतलब हमको बाई अक्ष का निर्देशांक बताना है। देखिएगा यहाँ पे बाई अक्ष का निर्देशांक हमको 3 दिख रहा है, तो यक्स अक्ष से दूरी कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बिंदु 0 6 एवं 0 माइनस दो के बीच की दूरी। ठीक है, तो इनके बीच की दूरी हम क्या करेंगे, फार्मूला हम जानते हैं क्या होता है, x one minus x two का होल स्क्वायर और plus y one minus y two का होल स्क्वायर। इस पर वैल्यूज रख देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स माइनस माइनस टू का होल स्क्वायर, मतलब एट का होल स्क्वायर, मतलब एट हमारा करेक्ट आंसर होगा। सो हमें ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन है, मूल बिंदु से बिंदु माइनस छः और आठ की दूरी बताइए। देखिए मूल बिंदु मतलब मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है बेटा, 0 0, ऑरिजिन का क्वाड्रेंट 0 0 होता है। तो हमें क्या करना है, देखिए जीरो माइनस माइनस छः का होल स्क्वायर करना है और जीरो माइनस आठ का होल स्क्वायर करना है, मतलब फाइनली हमें छः का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर करना है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 10। सो 10 पर आपको टिक कर देना है स्टूडेंट। 10 कहाँ पर दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सी पर, तो option number C will be your right answer. अगला है zero five and minus five zero के बीच की दूरी। तो सेम बेटा डिस्टेंस फार्मूला अप्लाई करना है, तो 5 के स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर मतलब 50 आएगा, मतलब हम क्या लिख सकते हैं, पाँच रूट दो, पचम पच्चीस दूना पचास। सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला है ए ओ बी सी एक आयत है, ठीक है, जिसके तीन शीर्ष ए इतना है, ठीक है, हमें बी भी पता है और क्या पता है, हमें भी कर्ण बताना है। तो स्टूडेंट यदि आयत है हमारे पास, इसका नाम है ए ओ बी सी, तो विकर्ण बताना मतलब ए बी, तो ए बी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी रूट ओवर थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो पचम पच्चीस और नौ चौंतीस, root over thirty four will be your right answer. ठीक है, कितना सरल है। अब चलते हैं आगे के क्वेश्चंस पे। आगे हमारे पास है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, किसी बिंदु की बाई अक्ष से दूरी क्या कहलाती है। तो बाई अक्ष से दूरी मतलब यक्स अक्ष का निर्देशांक, और यक्स अक्ष के निर्देशांक को अपन भुज भी बोलते हैं, तो चाहे आप यक्स निर्देशांक लिखिए या भुज लिखिए, दोनों सही है। किसी बिंदु से यक्स अक्ष की दूरी, तो यक्स अक्ष से दूरी पूछा मतलब बाई अक्ष का निर्देशांक, तो बाई निर्देशांक हो जाएगा, या इसी को अपन कोटि भी बोलते हैं, तो कोटि भी आप लिख सकते हो। जीरो बाई और यक्स जीरो के मध्य दूरी, तो क्या हो जाएगी, root over x square plus y square, ये आपका करेक्ट आंसर। अगला क्या है, टू ए और जीरो टू बी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, तो मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या करना है, देखिए हमें मध्य बिंदु का निर्देशांक फार्मूला होता है x one plus x two upon two, ठीक है, और y one plus y two upon two, तो two A plus zero upon two करेंगे तो ए आएगा और बी आएगा, मतलब ए बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी बनाइए में देखिए क्या लिखा है, बिंदु माइनस चार पाँच एवं चार माइनस पाँच के मध्य बिंदु के निर्देशांक। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक बोला है बेटा, मतलब जो दोनों को जोड़ के दो का भाग, ठीक है। तो माइनस चार चार जोड़ेंगे जीरो और पाँच और माइनस पाँच जोड़ेंगे तो जीरो, जीरो जीरो हमारा करेक्ट आंसर होगा। जीरो चार एवं तीन जीरो के बीच की दूरी देखिए 2023 में आया है, क्या करना है, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, तो correct answer will be five, आपको फाइव से मैच कर देना है, ठीक है। मूल बिंदु से यक्स बाई के बीच की दूरी, तो मूल बिंदु से दूरी बोला है मतलब क्या हो जाएगा, यक्स माइनस जीरो का square plus y minus zero का स्क्वायर, सो फाइनली हमारे पास आएगा x square plus y square, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, ओ बाई के बिंदु की कोटि, तो कोटि क्या हो जाएगी बेटा, कोटि हो जाएगी बाई, कोटि क्या हो जाएगी, कोटि हो जाएगी बाई, और बिंदु का भुज बोला है तो यक्स हो जाएगा भुज, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, सात एक जीरो जीरो के बीच की दूरी पाँच रूट दो है। देखिए इसको हम हल करेंगे ना तो कितना आ जाएगा, रूट ओवर में पचास आएगा, पचास को हम पाँच रूट दो लिख सकते हैं, तो ये स्टेटमेंट हमारा क्या बेटा ट्रू है, तो इसको क्या कर देना है ट्रू। चार जीरो और जीरो तीन के बीच की दूरी पाँच इकाई, ये भी ट्रू हो जाएगा। देखिए चार जीरो और जीरो तीन के बीच की दूरी पाँच इकाई है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चार के स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ठीक है, तो चार चौको सोलह और नौ पच्चीस, तो पाँच इकाई होगा, ठीक है। देखिए क्या बोला, इनके बीच की दूरी, तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर हमने नहीं देखा अभी, बी नंबर क्या है, मध्य बिंदु के निर्देशांक, तो मध्य बिंदु के लिए क्या करते हैं, दोनों को जोड़ के टू का डिवाइड, तो माइनस चार और चार जीरो हो जाएगा, जीरो में टू का डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आएगा, मतलब ये स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग है, ठीक है। अगला है फोर्थ नंबर, इसमें बोला है केंद्रक, आ, केंद्रक के निर्देशांक क्या होते हैं। देखिए इसमें क्या बोला गया है पूरा क्वेश्चन देखिए, केंद्रक का निर्देशांक क्या होता है, x one plus x two plus x three upon three और बाई वन प्लस, देखिए दो हज़ार तेईस में आ चुका है, सो ए स्टेटमेंट आपका क्या स्टूडेंट ट्रू है, ठीक है। अगला है बाई अक्ष से दूरी बाई के निर्देशांक कहलाती है, नहीं, बाई अक्ष से यदि दूरी बोला है ना बेटा तो यक्स अक्ष का निर्देशांक कहलाता है, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा असत्य, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब चलते हैं कुछ अगले क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन है मध्य बिंदु का निर्देशांक, तो क्या उत्तर होता है बेटा, ये होता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। दोनों को जोड़ के टू का डिवाइड कर देना है।
अगला क्वेश्चन है बेटा आपके सामने, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए मध्य दूरी क्या है, तो मध्य दूरी वही होता है आपका, क्या निकालना है, यक्स, मध्य दूरी निकालना है। दूरी सूत्र क्या होता है आपके सामने, डिस्टेंस फार्मूला ये होता है रूट ओवर में X two minus X one का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर। अगले क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा, और क्या बोला है, मूल बिंदु से दूरी, तो ये हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट चैप्टर पे। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास है ट्रिग्नोमेट्री। सो ट्रिग्नोमेट्री के बेटा इस चैप्टर से तीन ऑब्जेक्टिव पक्का आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो प्लीज़ आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। पहला हमारे सामने है टू टेन थीटा और अपान में one plus tan square theta. बेटा इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आंसर निकल के आएगा रूट थ्री अपान टू। ये वैल्यू होती है साइन सिक्सटी की, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा साइन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर। अगला है one minus tan square forty five upon one plus tan square forty five. बेटा तो ये हो जाएगा one minus one upon one plus one, मतलब जीरो अपान टू मतलब जीरो, और जीरो टेन में कब होता है, देखिए जीरो टेन में कब होता है, तो जीरो टेन में होता है बेटा जब टेन जीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो ऑप्शन नंबर डी हमें मैच कर देना है, ठीक है। किसका है, ऑप्शन नंबर तीसरे का। देखिए हाँ, option number second, option number second का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। सो डी आपको क्या कर देना, मैच कर देना है। अगला क्वेश्चन है साइन टू ए बराबर टू साइन ए, ए का वैल्यू क्या रख दें कि दोनों बराबर हो जाए, तो जीरो डिग्री आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है जो इस चैप्टर से आता है, two tan theta upon one minus tan square theta. इसको जब हम हल करेंगे ना बेटा तो इसका आंसर निकल के आएगा रूट थ्री, और रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, वो होती है टेन सिक्सटी की, किसकी, टेन सिक्सटी डिग्री की, तो टेन सिक्सटी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्या लिखा है, nine sec square theta minus tan square theta. क्या लिखा है, अब समझिएगा, sec square theta minus tan square theta one के बराबर होता है, नाइन कॉमन लेके वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठवां को हम सॉल्व करेंगे तो आंसर निकल के आएगा दो। क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात को सॉल्व करेंगे बेटा तो आपका जो आंसर निकल के आएगा ना वो आ जाएगा option number D. Option number D पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। अगला है one plus tan square theta upon one plus cot square theta. One plus tan square को अपन लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, और वन प्लस कॉट को लिख सकते हैं cosec square theta, cosec square theta. इसको अपन लिखेंगे वन अपान कॉस, इसको लिखेंगे वन अपान साइन, और साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर करेंगे तो टेन स्क्वायर थीटा आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है one minus cos square theta. तो बेटा one minus cos square theta होता है साइन थीटा के बराबर, किसके बराबर होता है, साइन थीटा के बराबर। और sec square theta minus one हमेशा बेटा होता है टेन थीटा के बराबर, ठीक है, किसके बराबर होता है, टेन थीटा के बराबर होता है। One plus tan square theta ये आइडेंटिटी है, सर्वसमिका है, क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है।
तो आपको सेक स्क्वायर थीटा राइट करना है। अगला क्वेश्चन देखिए 2023 में आया है, साइन तीस, साइन तीस का मान होता है बेटा कितना होता है, साइन तीस का मान एक बटे दो, और कॉस सिक्सटी का भी एक बटे दो होता है, तो कॉस सिक्सटी मैच कर देना है। Sec square theta minus one ये होता है टेन थीटा के बराबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है one minus sine square theta, बेटा one minus sine square theta होता है कॉस थीटा, और कॉस थीटा बटे साइन थीटा होता है किसके बराबर, कॉट थीटा के बराबर, तो कॉट थीटा से अपने को मैच कर देना है। Nine sec square theta minus tan square theta, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, नाइन इंटू वन करेंगे तो correct answer will be nine, nine से मैच कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपके एग्जाम में आता है। देखिए one plus cot square theta, ये बेटा आइडेंटिटी होती है, one plus cot square theta होते हैं कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर, सो कॉसेक स्क्वायर थीटा से अपने को मैच कर देना है, ठीक है। कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी पर। सेक थीटा क्या होता है बेटा, कॉस थीटा का अपोजिट होता है, रेसिप्रोकल होता है, तो वन अपान कॉस थीटा हो जाएगा। Sine square theta plus cos square theta की वैल्यू हमेशा वन होती है, सो वन से मैच कर देना है, ठीक है। साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है बेटा, देखिए टेन सिक्सटी बोला है ना, तो टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, ठीक है, और साइन सिक्सटी कितना होता है, root three upon two. So I hope ये भी आप कर लिए होंगे। अब चलती है अगला सही जोड़ी, देखिए sec square theta minus tan square theta, इसकी वैल्यू होती है बेटा वन, कितनी होती है, वन होती है, सो वन से अपने को मैच कर देना। वन कहीं पे दिख रहा है क्या, ऑप्शन नंबर डी पर दिख रहा है, ठीक है। अगला है साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू बेटा जीरो ही होती है, ठीक है। टेन थीटा किसके बराबर होता है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा के, और कॉस पैंतालीस कितना होता है, ये होता है बेटा one upon root over two, तो इससे मैच कर देना है, ठीक है। अब चलते हैं कुछ और क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए इसके बाद ये भी सही जोड़ी है, आपके एग्जाम में आता है। कॉस थीटा क्या होता है, तो कॉस थीटा होता है बेटा वन अपान सेक थीटा के बराबर, ठीक है। कॉस जीरो कितना होता है, तो कॉस जीरो ऑलवेज वन होता है, सो वन से मैच कर देना है। One plus tan square theta बेटा होता है सेक स्क्वायर थीटा के, और सेक स्क्वायर थीटा को अपन क्या लिख सकते हैं, सेक थीटा लिख सकते हैं, ठीक है, रूट से बाहर आ जाएगा। One minus cos square theta ये होता है साइन स्क्वायर थीटा के बराबर, और रूट ओवर से बाहर आएगा तो साइन थीटा बचेगा, ठीक है। इसका सत्य सत्य कभी नहीं आता, इसको आप स्किप कर सकते हैं, और ये सीधा आपका आइडेंटिटी है, देख सकते हैं। One plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा की, one plus cot square theta होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा की, sine square theta plus cos square theta one के बराबर होता है, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। अगले चैप्टर पे चलते हैं बेटा, देखते हैं इसके objective questions. क्या क्वेश्चन है, यदि धूप में खड़े एक व्यक्ति की छाया, ठीक है, क्या लिखा है, उसकी ऊंचाई की रूट तीन गुनी है, तो उस समय सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। देखिए आप ऐसे एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे। क्या बोला है, एक व्यक्ति की छाया उसकी ऊंचाई की रूट तीन गुनी, उसकी ऊंचाई मान लीजिए यक्स है, तो ये कितना है, छाया कितना है, यक्स रूट थ्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा वन, आ, इसको अपन अपान में करेंगे तो x upon x root three हो जाएगा, मतलब one upon root three. One upon root three किसकी वैल्यू होती है, टेन थर्टी की, तो thirty degree will be your right answer. अगला है बीस रूट तीन छाया है। देखिए समझिएगा, एक पेड़ की छाया की लंबाई ये कितना है बेटा, बीस रूट तीन है, और ये कितना है, बीस है। हमें बताना उन्नयन कोण, तो बीस बटे बीस रूट तीन कर देंगे, बीस से बीस कट जाएगा, ठीक है। वन अपान रूट थ्री किसके बराबर होता है, टेन थर्टी, तो thirty degree will be your right answer. अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति किसी बिजली के खंभे के शिखर से देखता है कि धरातल के एक बिंदु का अवनमन कोण कितना है बेटा, सिक्सटी डिग्री है। यदि खंभे के पाद बिंदु से आ, बिंदु की दूरी पच्चीस मीटर है तो खंभे की ऊंचाई बताइए। देखिए क्या लिखा है, एक व्यक्ति किसी बिजली के खंभे को शिखर से देखता है, समझिएगा। एक आप यहाँ पे क्या बनाइए, बिजली का खंभा, ये कोई व्यक्ति यहाँ पे शिखर से देख रहा है। देखिए क्वेश्चन आपके सामने क्या है, धरातल के एक बिंदु का अवनमन कोण कितने डिग्री का है बेटा, साठ डिग्री का है। देखिए यहाँ से ये जो अवनमन कोण है बेटा कितना है, साठ डिग्री का है, समझिएगा थोड़ा सा। क्या बोला गया है, यदि खंभे के पाद बिंदु से बिंदु की दूरी पच्चीस मीटर है, ठीक है, यहाँ से मान लीजिए खंभे का पाद बिंदु है, यहाँ से ये दूरी कितनी है, पच्चीस मीटर है, तो खंभे की ऊंचाई अपने को ये बताना है। तो हम जानते हैं बेटा क्या निकालेंगे अपन, हमको क्या निकालनी है, हाइट निकालनी है, तो ये हो जाएगा एच अपान ट्वेंटी फाइव बराबर कितना हो जाएगा, टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट ओवर थ्री, इसका ट्रांसपोज करेंगे तो पच्चीस root three will be your right answer, ठीक है। अगला है, पुल पर बैठा एक व्यक्ति, देखिए क्या लिखा है, एक नाव को देखता है और अवनमन कोण पैंतालीस है, यदि पुल की ऊंचाई पंद्रह मीटर है तो नाव की लंबाई भी कितनी हो जाएगी, पंद्रह मीटर ही होगी। यदि आपको फोर्टी फाइव डिग्री दिख गया मतलब पंद्रह ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, दोनों सेम हो जाता है उस कंडीशन में। अगला क्या है आपके सामने, देखिए पेड़ की छाया उसकी ऊंचाई के बराबर है तो उन्नयन कोण कितने डिग्री का होगा बेटा, पैंतालीस डिग्री का होगा, ठीक है। याद रखिएगा जब ऊंचाई और छाया की लंबाई बराबर होती है तो हमेशा 45 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने ये आता है, नीचे खड़े रहकर ऊपर की ओर देखने के लिए दृष्टि रेखा क्षैतिज से जितना ऊपर घुमाना पड़ता है ना वह कोण होता है। देखिए यदि हम नीचे से ऊपर देख रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा बेटा, उन्नयन कोण होगा। और यदि ऊपर से नीचे देख रहे हैं तो क्या होगा, अवनमन कोण होगा सेकंड नंबर में। देखिए अगला क्या लिखा है, ऊंचाई और छाया की लंबाई बराबर है तो उन्नयन कोण कितने डिग्री का होगा? 45 डिग्री का। याद रखिएगा हमेशा एग्जाम में आता है, ऊंचाई बराबर है और छाया की लंबाई बराबर है तो उन्नयन कोण कितने डिग्री का होगा? 45 डिग्री का होगा, ठीक है। अगला है, देखिए 25 मीटर दूरी है और उन्नयन कोण 45 डिग्री है तो भवन की ऊंचाई भी कितनी हो जाएगी? 25 मीटर हो जाएगी। ये आ रहा है, देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन उन्नत को, उन्नयन कोण को अपन उन्नयन कोण बोलते हैं, ठीक है, और अवनत कोण को अवनमन कोण बोलते हैं। खंभे की ऊंचाई और छाया समान होती है तो 45 डिग्री के एंगल बनता है। अगले कड़ी में क्या है, कुछ परिभाषाएं हैं। देखिए क्या लिखा है, सत्य और असत्य। वह रेखा जो हमारी आंख से वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं उसको जोड़ती है तो दृष्टि रेखा कहलाती है। स्टेटमेंट सही है। देखी गई वस्तु का उन्नयन कोण दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है, जबकि वस्तु को देखने के लिए सिर को नीचे, देखिए यदि नीचे करना पड़ रहा है मतलब अवनमन कोण, लेकिन यहाँ पर उन्नयन कोण लिखा है जिस वजह से स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। अगला कुछ परिभाषाएं हैं, ठीक है। उन्नयन कोण किसे कहते हैं, इसके बाद दृष्टि रेखा किसे कहते हैं, आप इसका सोल्यूशन लिख लीजिए, ठीक है, ये भी कभी-कभी आ जाता है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे। अगला चैप्टर हमारा वृत्त, ठीक है। तो वृत्त को कैसे देखिए, पहला क्वेश्चन है, दो समकेंद्रीय वृत्त जिनकी त्रिज्या 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर है, बाह्य वृत्त की प्रत्येक वह जीवा जो अंतःवृत्त को स्पर्श करती है उसकी लंबाई क्या होगी। सीधा कुछ नहीं करना है, 5 के स्क्वायर में 4 के स्क्वायर घटाना है तो 25 में 16 घटाएंगे तो 9 आएगा, इसका वर्गमूल 3 आएगा, उसका डबल कर देना है तो 6 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ज़्यादा डिटेल में बेटा नहीं बता सकता क्योंकि objective questions हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इसको अपन सॉल्व करेंगे बेटा तो 12 के स्क्वायर में 5 के स्क्वायर घटाएंगे तो 144 में 25 घटाएंगे ना तो करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा 129 रूट ओवर में। अगला क्वेश्चन है, एक बिंदु ओ से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी है, 24 है और केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या, त्रिज्या निकालने के लिए क्या करना है बेटा, बड़ी वाली साइड से छोटी वाली साइड को माइनस कर देना है, तो 25 के स्क्वायर माइनस 24 के स्क्वायर तो रूट ओवर उनचास आएगा, मतलब 7 आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि टीपी केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर स्पर्श रेखा इस प्रकार है, ठीक है, पी ओ क्यू बराबर 110 है तो पी टी क्यू क्या होगा। देखिए क्या लिखा है, टी पी तथा टी क्यू ओ वृत्त वाले, देखिए एक आप वृत्त बना लीजिए, ठीक है, कोई बढ़िया सा आप यहाँ पे एक वृत्त बना लीजिए, ठीक है, ये आपका वृत्त हो गया। इसके बाद क्या बताना है, एक वृत्त आपने बना लिया, ठीक है, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इरेज हो गया, एक हमें क्या बनाना है बेटा, सर्किल बनाना है, ये आपने सर्किल बना लिया। इसके बाद क्या करना है, इसमें तो हमें स्पर्श रेखा बनानी है, ठीक है, देखिए स्पर्श रेखा बनानी है, इसको थोड़ा सा पूरा इरेज हो जा रहा है, ठीक है। देखिए एक तो पहले आपको वृत्त बनाना है, ये वृत्त हो गया, इसके बाद आपको दो स्पर्श रेखाएं बनानी है ऐसे, ठीक है, समझिएगा क्या बोला है, टीपी और टी क्यू, यहाँ पे क्या है टी पी और यहाँ पे है टी क्यू, ओ केंद्र वाले वृत्त पर इसका केंद्र क्या है, ओ। इस प्रकार है कि पी ओ क्यू कितना है, 110 है। देखिए पी ओ क्यू ये हमारे पास कितना बेटा, 110 है, ये कितना बेटा, 110 है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या बताना है, ये बताना है पी टी क्यू बताना है। तो 110 और ये कितना हो जाएगा, एक, एक सौ अस्सी में 110 घटा देंगे ना तो कितना आ जाएगा, 70 डिग्री आ जाएगा। 70 degree will be your right answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर पी ए पी बी स्पर्श रेखा 80 डिग्री के कोण पर मुड़ी है तो पी ओ क्या होगा। देखिए सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, मतलब उसी तरह आपको सॉल्व करना है। एक आप वृत्त बनाइए, उसकी दो स्पर्श रेखाएं बनाइए ऐसे। क्या बोला गया है, आ, P से O केंद्र वाले P और पी बी, ये है पी ए और ये क्या है, पी बी है, यहाँ पे सेंटर O है। क्या बोला गया है, पी ओ ए बराबर पी ओ ए का मान बताना है, ठीक है। और क्या बताना है, ये रेखाओं के बीच में कितने डिग्री के एंगल है बेटा, 80 है, मतलब ये वाला एंगल 40 हो जाएगा, ये वाला 90 हो जाएगा। आपको पता है केंद्र से स्पर्श रेखा पर जो लंबाई होती है ना, ये लंब होती है, तो 9 4 13, 180 में 130 घटा देंगे तो 50 हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वृत्त के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या होगी। देखिए वृत्त के किसी बिंदु पर बोला है तो किसी बिंदु पर केवल एक स्पर्श रेखा हो सकती है, एक बिंदु पर बेटा एक ही स्पर्श रेखा होती है, तो एक आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है, स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या स्पर्श रेखा पर बेटा लंब होती है। क्या होती है, लंब। आपको लंब राइट कर देना है। 2022 में आ चुका, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे कितने बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, तो एक बिंदु पर। इसका आंसर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है, एक रेखा जो वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। देखिए यदि कोई रेखा वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है ना, उसको छेदक रेखा बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, छेदक रेखा। एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखा है, समांतर स्पर्श रेखा मतलब ऐसे और ऐसे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2, ठीक है। चलते हैं सही जोड़ी पर। सही जोड़ी क्या है हमारे सामने, वृत्त के अंतः बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या। अंतः बिंदु से हम स्पर्श रेखा कहाँ से खींच सकते हैं बेटा, नहीं खींच सकते, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 0, ठीक है। क्या हो जाएगा, 0, ये आपका करेक्ट आंसर। वृत्त के किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या, एक बिंदु से अधिकतम हम दो स्पर्श रेखाएं खींची जा खींच सकते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, 2। वृत्त के बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या, ठीक है। देखिए यदि क्या लिखा है, वृत्त के बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या, इसका आंसर हो जाएगा 1, ठीक है। अगला क्या है, स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या के बीच बना कोण हमेशा 90 डिग्री होता है। वृत्त को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली क्या रेखा कहलाती है? स्पर्श रेखा, ठीक है। अब चलते हैं सत्य और असत्य पर। तो किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती हैं, ये स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल ट्रू है। स्पर्श रेखा एक छेदक रेखा होती है, ये असत्य है, गलत है। बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं, ये सत्य है। बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां सदैव वृत्त की त्रिज्या के बराबर होती है, या सत्य है, ठीक है। लंबाई बराबर होती है बट त्रिज्या के बराबर नहीं होती, ठीक है। अगला है, वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, सही है। वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा छेदक रेखा कहलाती है, ये भी क्या है, सही है, ठीक है। अब चलती हैं एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर 2023 में आ चुका, आप देख सकते हैं क्या क्या बोला है। किसी वृत्त की केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा और वृत्त के उभयनिष्ठ बिंदु को स्पर्श बिंदु कहते हैं। किसी वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं? तो अनेक हो जाएगा। एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं होती हैं? तो दो हो जाएगा, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं अगला चैप्टर। अगला चैप्टर है चैप्टर नंबर 11, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये चैप्टर भी आपका बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो इससे जो objective questions आपके एग्जाम में बन सकते हैं क्या हो सकता है, पहला है वृत्त का चाप वृत्त की त्रिज्या और चाप द्वारा केंद्र पर बने कोण में संबंध। तो चाप होता है कोण और त्रिज्या के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। हम जानते हैं कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है, तो चाप बराबर कोण गुणे त्रिज्या हो जाएगा। अगला है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो थीटा पाँच three sixty into pi r square ये होता है, ठीक है। अगला है क्वेश्चन नंबर तीन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये रहा, इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो दे जो क्या लिखा है, जो दो त्रिज्या और संगत चाप से घिरा है। देखिए समझिएगा, एक वृत्त है हमारे पास, क्या लिखा है, वह भाग जो दो त्रिज्याओं, दो त्रिज्या मान लीजिए यहाँ पे दो त्रिज्या है, ठीक है, तो जो दो त्रिज्याओं और संगत चाप से घिरा है उसे वृत्त का क्या कहते हैं बेटा? तो करेक्ट आंसर जो आपका निकल के आएगा वो हो जाएगा त्रिज्यखंड। क्या लिख देना है आपको, त्रिज्यखंड। त्रिज्यखंड की संगत चाप उस चाप की क्या कहलाती है, तो लंबाई कहलाती है। क्या लिख देना है आपको, लंबाई लिख देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने, अगला क्वेश्चन है वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो जीवा और संगत चाप से परिबद्ध रहता है उसे क्या कहते हैं, वृत्तखंड कहते हैं, ठीक है। तो वृत्तखंड आपको राइट कर देना है। कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये होता है, ठीक है। अब चलते हैं कुछ और फार्मूले आप देख लेते हैं। वृत्त के चाप की लंबाई क्या होती है बेटा, ये होती है थीटा अपान थ्री सिक्सटी, ठीक है, इंटू टू पाई आर. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये होता है।
व्यास त्रिज्या की दोगुना होती है, ठीक है। इसके बाद सत्य और असत्य, इसको भी आप देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे। अगला चैप्टर है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। तो इससे भी यदि objective questions आता है तो क्या आ सकता है, देखिए क्या लिखा है, यदि दो ठोस, ठीक है, क्या लिखा है अच्छे से पढ़िए, यदि दो ठोस समान आधार अर्धगोले आपस में आधार से सटाकर जोड़ दिया जाता है तो इस प्रकार प्राप्त ठोस का वक्र पृष्ठीय, दो अर्धगोला जोड़ेंगे तो गोला बनेगा और गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अगला है आर सेंटीमीटर एवं एस सेंटीमीटर ऊंचाई का एक लंबवृत्तीय बेलन एक गोले को ठीक ठीक ढक लेता है तो उस गोले का व्यास क्या होगा, तो इसका हो जाएगा टू आर. शंकु की तिर्यक ऊंचाई कैसे निकालते हैं, तो एल स्क्वायर बराबर होता है रूट ओवर में R square plus H square. अगला क्या है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौसठ अनुपात सत्ताईस है तो क्षेत्रफलों का अनुपात तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह अनुपाते नौ। क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सोलह अनुपाते नौ, ठीक है। ये आपको टिक कर देना है। बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। शंकु छिन्नक के दोनों सिरे, ठीक है, क्या लिखा है, शंकु छिन्नक के दोनों सिरे कैसे होते हैं, तो वृत्ताकार होते हैं। कैसे होते हैं बेटा, वृत्ताकार, ठीक है, सर्कुलर होते हैं। अगला है, ए भुजा के दो समान घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया जाता है तो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा, तो ये हो जाएगा टेन ए स्क्वायर, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये आपका आंसर रहा लास्ट वाले का। अब चलते हैं सही जोड़ी। देखिए घना जो पिछले साल आया था, घनाभ का आयतन क्या होता है, एल बी एच होता है, वर्ग का क्षेत्रफल ए स्क्वायर होता है। इतना सरल आपके क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे। तो अगला चैप्टर बेटा आपका है सीधा सीधा कौन सा, चैप्टर नंबर थर्टीन, ठीक है, चैप्टर नंबर थर्टीन मतलब कि सांख्यिकी। तो पहला क्वेश्चन है sigma F I X I upon sigma F I किसका फार्मूला है, तो बेटा माध्य का फार्मूला है, ठीक है। ये भी माध्य का फार्मूला, इसको हम बोलते हैं कल्पित माध्य। ये भी माध्य का फार्मूला है, इसको हम बोलते हैं पग विचलन विधि, तो ये भी क्या हो जाएगा माध्य। तो बेटा माध्य निकालने का तीन फार्मूला, पहला, दूसरा, तीसरा। ये जो होता है ना बेटा फार्मूला, ये माध्यक या माध्यिका निकालने का फार्मूला होता है। अगला फार्मूला है ये होता है बहुलक निकालने का। क्या निकालने का बच्चा, बहुलक, सो बहुलक से मैच कर देना है। तीन माध्यक बराबर बहुलक प्लस यहाँ पे होता है बेटा दो माध्य, क्या होता है, दो माध्य, दो माध्य आपको लिख देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर, ठीक है, इसी का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है, इसमें बोला है ए क्या कहलाता है, तो बेटा ये जो है ए इसमें कल्पित माध्य कहलाता है। क्या कहलाता है, कल्पित माध्य। इस विधि का नाम ही है कल्पित माध्य विधि, तो कल्पित माध्य कहलाता है। यल क्या कहलाता है, तो निम्न सीमा, मध्यिका वर्ग की निम्न सीमा कहलाती है, ठीक है। यच क्या कहलाता है बेटा, यच क्या कहलाता है, यहाँ पे माध्यक बहुलक वर्ग की वर्ग माप, क्या लिखोगे आप, वर्ग माप, क्या लिखना है, बहुलक वर्ग की वर्ग माप, ऐसे लिखना है।
यू क्या कहलाता है? तो बेटा यू जो होता है ना वो होता है X I minus A upon H के बराबर होता है, ठीक है। आप आंसर मैच कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है, ये आपके सामने आंसर रहे। इसके बाद सही जोड़ी में, सही जोड़ी में वही चीज़ें हैं। देखिए ये जो पहला फार्मूला है माध्य ज्ञात करने का है, सेकेंड फार्मूला आपका माध्यिका ज्ञात करने का है, थर्ड फार्मूला बहुलक ज्ञात करने का है, ये भी आपका माध्य ज्ञात करने का पग विचलन विधि से, और ये होता है कल्पित मार्ग विधि, ठीक है, माध्य ज्ञात करने की विचलन विधि। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आता है सबसे ज़्यादा, वो आता है किसी बारंबारता बंटन में किसी वर्ग की संचयी बारंबारता उस वर्ग से पहले वाले सभी वर्गों का योग होता है। ये भी सही है बेटा, सत्य हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या कर देना है, ट्रू कर देना है। अगला है तीन माध्यिका बराबर बहुलक प्लस दो माध्य, ये भी क्या है, सत्य है, ठीक है। बारंबारता वक्र त्वरण कहलाता है तो असत्य हो जाएगा, पहला असत्य, दूसरा सत्य, ठीक है, तीसरा असत्य, ये आपको राइट कर देना है। अब चलते हैं अगले चैप्टर के क्वेश्चन, हम सीधा सा देख लेते हैं, कुछ और क्वेश्चन है इनको भी देख लीजिए। वर्ग बीस चालीस का वर्ग चिन्ह, कुछ नहीं करना, चालीस में बीस घटा देना है, चालीस में बीस क्या करना है, घटा देना है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है। कहीं पे आपको आंसर दिख रहा है ऑप्शन नंबर सेकेंड, ठीक है। देखिए आ, क्या बोला गया था, देखिए यहाँ पे जो है थोड़ा सा क्वेश्चन मिस्टेक लग रहा है, माध्य ज्ञात करने प्रयोग करके वर्ग चिन्ह लिखना था, तो वर्ग चिन्ह कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। सर्वाधिक बारंबारता वाला वर्ग क्या कहलाता है, तो बहुलक वर्ग कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा, बहुलक वर्ग कहलाता है। तोरण कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। समांतर माध्य बताना है, समांतर माध्य क्या करना है, सभी को जोड़ के पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह में तीन का भाग कर देंगे तो पाँच आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद माध्यिका का सूत्र आपके सामने ये रहा, तो आपको ये लिख देना है, ठीक है। देखिए क्या लिखा है, समांतर माध्य क्या होगा, तो यहाँ पे सात का थोड़ा सा आंसर यहाँ पे बेटा कंफ्यूजिंग है, ठीक है। आप इसको देखिए माध्य बोला है तो सभी को जोड़ के पाँच का भाग, पाँच चार नौ तीन बारह, ठीक है, और बारह तीन पंद्रह, पंद्रह में पाँच का डिवाइड करेंगे तो तीन आएगा, ठीक है, ये हाँ तो तीन, ठीक है, सही लिखा हुआ है, ठीक है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे। सो अगला चैप्टर हमारे सामने है प्रायिकता, प्रोबेबिलिटी। एक घटना घटित नहीं हो सकती, इसकी प्रायिकता क्या हो सकती है, तो जो घटना घटित नहीं हो सकती उसकी प्रायिकता जीरो। निम्न में से कौन किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, तो प्रायिकता का मान हमेशा जीरो और एक के बीच में होता है, तो तीन परसेंट मतलब तीन बटे सौ, एक से ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है, ये आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आ, एक घटना असंभावी घटना है, तो इसकी प्रायिकता बोला गया है निम्न के निकटस्थ होगी, ठीक है। तो निकटस्थ बोला है, इसका मतलब आपको क्या बता रहे हैं, देखिए निकटस्थ मतलब होता है आपको क्या करना है, आ, एक घटना असंभावी है, ठीक है, ये आप ऑब्जेक्टिव में पढ़े होंगे, तो ये होता है बेटा zero point zero zero one, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए पर आपको मैच कर देना है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी घटना की प्रायिकता पी है तो इसकी पूरा घटना की जो प्रायिकता हो जाएगी बेटा वो क्या हो जाएगी, तो ये होती है बेटा वन माइनस पी, पी के बराबर, ठीक है, ये आपको लिख देना है। किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता प्रतिशत में दी गई है, ये कभी नहीं हो सकती। देखिए एक से अधिक नहीं हो सकती, शून्य से कम नहीं हो सकती, सौ से कम कोई भी हो, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, शून्य से कम। अगला क्वेश्चन है, सभी संभव घटनाओं का प्रायिकता, ठीक है, इसका जो होता है स्टूडेंट ये होता है एक, ठीक है, हमेशा कितना होता है, एक होता है, एक आपको राइट कर देना है। एक साथ घटित न होने वाली घटना क्या कहलाती है, अपवर्जी। क्या कहलाती है बेटा, अपवर्जी कहलाती है, परस्पर अपवर्जी, ठीक है। यादृच्छिक प्रयोग में सभी संभव परिणामों का समुच्चय ये कहलाता है प्रतिदर्श समष्टि। क्या कहलाता है बेटा, प्रतिदर्श और इसके बाद समष्टि, ठीक है, ये आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने, देखिए प्रतिदर्श समष्टि का प्रत्येक उपसमुच्चय उसकी क्या होती है, तो घटना होती है, ये आपके सामने आंसर रहे, ठीक है। किसी निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है, किसी प्रयोग की सभी घटनाओं की प्रायिकता का योग भी एक होता है, ठीक है। अब चलते हैं अगला, असंभव घटना की प्रायिकता बेटा शून्य होती है, किसी निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। एक पासे को फेंकने पर एक विषम अंक आने की प्रायिकता, पासे पर विषम अंक होते एक तीन पाँच, मतलब तीन बटे छः करेंगे तो आंसर निकल के आएगा बेटा एक बटे दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, एक बटे दो। एक पासे को फेंकने पर एक पूर्ण वर्ग आने की प्रायिकता, तो पासे को फेंकेंगे तो एक से छः तक, जिसमें पूर्ण वर्ग है बेटा एक और दो, कितना कितना पूर्ण वर्ग है, एक और चार है, मतलब कुल दो है, दो बटे छः करेंगे तो एक बटे तीन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पासे को फेंकने पर पाँच का गुणक, पाँच का गुणक एक ही होता है पाँच, तो ये हो जाएगा एक बटे छः, एक बटे छः आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या रहा, किसी घटना की प्रायिकता एक से अधिक भी हो सकती है, बेटा नहीं हो सकती। एक पासे को फेंकने पर सात आने की प्रायिकता शून्य होते हैं, बिल्कुल सही बात है, पासे में छः से ऊपर अंक नहीं होते, ठीक है। किसी घटना की प्रायिकता ऋणात्मक हो सकती, नहीं हो सकती, हमेशा जीरो एक के बीच में होगी। किसी निश्चित घटना की प्रायिकता का मान एक होता है, बिल्कुल सही बात है। एक सिक्के को उछालने पर चित्त आने की प्रायिकता एक बटे दो होती है, ना कि एक। तो ये क्वेश्चन आपके रहे। कुछ और क्वेश्चन है, इनको भी आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर, देखिए क्या क्वेश्चन है, किसी घटना के घटित होने की संभावनाओं का निरूपण क्या कहलाता है, प्रायिकता कहलाता है। एक असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होती है, पी प्लस पी का मान एक होता है। ये क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।